एक सूपर हीरो ऐसा जिसकी पावर्स उसके गुस्से के साथ बढ़ती है एंड एक सूपर हीरो ऐसा जो गोड ओफ धंडर है जी हाँ आज हम बात करने वाले हैं हल्क वर्सिज धोर के बारे में So hello everyone मेरा नाम है मंजीत and welcome to the fourth episode of किसमें कितना है दम लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले मैं साथ आउट दूँगा कस्यप परजापती को जिसने सैंटर क्विज का बिल्कुल सही अंसर दिया और अगर आपको भी चाहिए ऐसा साथ आउट तो सैंटर क्विज में पार्टी स्पेट करना जो मैं कम्यूटी पोस्ट में डालूँगा सो सबसे पहले मैं एक बात किलियर कर देता हूँ हम कंपेर करने वाले हैं हल्क के मुवीज वाले वर्जन को थोर के मुवीज वाले वर्जन से कोमिक्स वाले वर्जन को किसी और वीडियो में कंपेर करेंगे और हर एक round होगा 10 points का और end में जिस super hero के ज़्यादा points जुडेंगे वही winner होगा Round 1 Fighting Skills सबसे पहले बात करते हैं Hulk की Hulk की fighting skills ठीक ठाक है क्योंकि Hulk ने ना तो कोई fighting training ली है और ना ही इतनी ज़्यादा fights लड़ी है लेकिन फिर भी उसकी fighting skills ठीक ठाक है नेक्स्ट बात करते हैं Thor की Thor एक Asgardian warrior God है और उसको fighting training मिली हुई है और Thor की age approach 1500 साल है तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि उसने 1500 साल में कितनी लड़ाईया लड़ी होंगी और इससे उसकी fighting skills कितनी improve हो गई होंगी तो इस round में Hulk को मिलते हैं 7 points सबसे पहले बात करते हैं Hulk की हम सबने Avengers 2012 मुई में देखा था जहां Hulk ने अपने एक पंच से इतने बड़े monster को नोकाउट कर दिया था और कैसे Thor Ragnarok मुई में उसने फैनरीस वुल्फ की पूच पकड़ कर उसको फैंक दिया था इससे आप उसकी strength का अंदाजा लगा सकते हैं नेक्स्ट बात करते हैं Thor की हम सबने Infinity War में देखा था कि कैसे Thor ने Neutron Star के blast के सामने खड़ा रहकर उसने अपने weapon Stormbreaker को बनवाने में help की थी इससे आप उसकी strength का अंदाजा लगा सकते हैं इस राउंड में Hulk को मिलते है 9 points और Thor को मिलते है 10 points सबसे पहले बात करते हैं Hulk की Hulk की speed ठीक ठाक है लेकिन वो Thor जीतना fast नहीं है क्योंकि Hulk को एक जगह से दूसरी जगह jump करके जाना पड़ता है और नेक्स्ट बात करें Thor की तो Thor की खुद की speed तो normal ही है लेकिन वो अपने weapon Mjolnir या Stormbaker की help से अपनी speed को increase कर सकता है और फ्लाइ भी कर सकता है लेकिन या मैं Stormbaker की Bifrost वाली power की बात नहीं करूँगा क्योंकि वो एक different power है सबसे पहले बात करते हैं Hulk की Hulk बहुत ही durable है जहां Thor Ragnarok मूई में Thor से एंड Infinity War मूई में Thanos से पिटने के बाद भी Hulk जिन्दा बच गया था सो इससे आप Hulk की durability का अंदाजा लगा सकते हैं नेक्स्ट बात करते हैं Thor की आपको Infinity War मूई का ये scene तो यादी होगा जहां Thor ने Neutron Star की heat को अपने body से साहा था एंड उसके बाद Thor ने Wakanda जाकर Thanos की आर्मी से fight भी ली सो आप इससे Thor की durability का अंदाजा लगा सकते हैं सो इस राउंड में Hulk को मिलते हैं 9 points एंड Thor को मिलते हैं 10 points राउंड 5 Powers Hulk की powers की बात करें तो उसके पास Superhuman Strength, Superhuman Speed, Superhuman Stamina, Healing Factors जैसी abilities हैं नेक्स्ट Thor की powers की बात करें तो वो God of Thunder है सो इसके पास है Electric Manipulation, Weather Manipulation, Lightning Control, Resistance to Injury एंड मियोनलीर या Stormbaker की help से वाइफ्रोस्ट ओपन करने की power एंड फ्लाई करने की power एंड मच मोर सो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि Thor के पास कितनी सारी powers हैं सो इस राउंड में Hulk को मिलते हैं 7 points एंड थोर को मिलते हैं 9 points राउंड 6, Intelligence Intelligence के मामले में यहां हम सब को पता है कि Hulk अपनी Professor Hulk या Bruce Banner वाली form में थोर से बहुती ज़्यादा intelligent है एंड प्रोफेसर Hulk के पास Hulk की सारी abilities के साथ साथ Bruce Banner की intelligence भी है एंड ब्रूस Banner के पास 7 PhD degrees है एंड वहीं थोर प्रोफेसर Hulk जितना intelligent नहीं है सो इस राउंड में Hulk को मिलते है 10 points एंड थोर को मिलते है 8 points राउंड 7, Experience Hulk और थोर में किसको ज़्यादा experience है इसका simple answer है आप मुझे comment में बताओ एंड मैं आपको बता भी देता हूं कि इसका answer है थोर क्योंकि भाई थोर की age Hulk से भूत ही ज़्यादा है एंड जहां थोर की age अप्रोक्स 1500 साल है वहीं Hulk की age अप्रोक्स 50 साल है यहां clear पता चलता है कि किसको ज़्यादा experience है सो इस round में Hulk को मिलते है 8 points एंड थोर को मिलते है 10 points सो at the end सारे points को calculate करें तो Hulk के total points होते है 57 एंड थोर के total points है 64 सो इस comparison का clear winner है थोर एंड आप इन दोनों superheroes के बारे में क्या सोचते है मुझे comments में जरूर बताना सो इस video में इतना ही एंड इस video को like, dislike जो आपको सही लगे वो कर देना ताकि मुझे पता चले कि इंडियन सुपर हीरो फैंस को कैसी videos पसंद है एंड ऐसे ही और content के लिए channel को subscribe कर लो एंड social media handles की link आपको description में मिल जाएगी सो आप मुझे वहाँ भी follow कर लो वहाँ भी मैं सुपर हीरो से related updates देता रहता हूँ सो मैं आपको मिलता हूँ next वीडियो में तब तक के लिए good bye टोप 7 most powerful super soldiers देखने के लिए उपर वाली वीडियो देखे एंड टोप 5 इंडियन सुपर हीरो देखने के लिए नीचे वाली